Hello students, welcome back to my channel. तो आज की video में हम डिस्कस करेंगे Samuel Richardson की एक novel Pamela को। इसे 1740 में पब्लिश किया गया था और englishliterature में जो भी सबसे पहले नॉवेल्स लिखी गई थी उनमें से एक इसे माना जाता है और ये बहुत ही फेमस novel है। यह एक एपिस्टलरी novel है जिसमें इस novel की हीरोइन या प्रोटैगनिस्ट अपने पेरेंट्स को लेटर्स के थ्रू अपनी स्टोरी बता रही है। यह novel काफ़ी फेमस हुई थी और इसके रिस्पॉन्स में और भी कई नॉवेल्स लिखी गई थी, जैसे कि Pamela, जोसेफ एंड्रयूज एट्सेट्रा। तो आइए इस novel को पढ़ना स्टार्ट करते हैं। Pamela एक इनोसेंट एंड वर्चुअस गर्ल है। अपनी फैमिली को फाइनेंशियली सपोर्ट करने के लिए वो लेडी बी के घर पे काम करती है। वो भी बेडफोर्ड शायर में रहते हैं और वो काफ़ी रिच फैमिली है। तो Pamela अपने पेरेंट्स को लेटर लिखकर ये बता रही है कि लेडी बी की अभी डेथ हो गई है, तो पता नहीं अब उनके काम का क्या होगा। फिर लेडी बी का बेटा मिस्टर बी सभी सर्वेंट्स को कहता है कि आपको आपके काम से निकाला नहीं जाएगा, आप अभी भी इस घर में काम करोगे। तो ऐसे Pamela एज अ सर्वेंट फिर से उनके घर में काम करने लगती है, लेकिन मिस्टर बी Pamela से अट्रैक्ट हो जाता है और वो उसे सेड्यूस करने की पूरी कोशिश करता है। लेकिन Pamela एक पायस एंड वर्चुअस लड़की है, चाहे कुछ भी हो जाए वो अपनी चेस्टिटी को मेंटेन रखती है, इसीलिए वो मिस्टर बी के एडवांसेस को हमेशा मना कर देती है, इग्नोर कर देती है। पहले तो वो सिर्फ वर्बली उसे सेड्यूस करता था, लेकिन अब वो उसके साथ फिजिकल होना चाहता था। Pamela इस बारे में अपने पेरेंट्स को लिखती है और वो डिसाइड करती है कि वो इस घर को छोड़कर चली जाएगी, क्योंकि वो अपने वर्चूज़ के साथ कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर सकती। तो अब मिस्टर बी Pamela को मनी ऑफ़र करता है कि मैंने जो भी तुम्हारे साथ किया है तुम उसके बारे में किसी को कुछ मत कहना। लेकिन Pamela उन पैसों को भी मना कर देती है और इसके बारे में अपनी एक फ्रेंड मिसेस जर्विस को बता देती है, जो कि मिस्टर बी के घर में ही काम करती है। मिस्टर बी Pamela को सेड्यूस करने का कोई भी मौका नहीं छोड़ता, वो उसे किस करने की भी कोशिश करता है, उसके रूप में भी ताक झाँक करता है। Pamela उससे बार बार कहती है कि वो ये सब चीज़ें करना बंद कर दे वरना वो घर छोड़कर चली जाएगी, लेकिन मिस्टर बी कैसे भी करके उसे जाने से रोक लेता है। तो अब मिस्टर बी Pamela को अपनी मिस्ट्रेस बनने के लिए और भी ज़्यादा मनी ऑफ़र करता है और उससे कहता है कि मैं तुम्हारी मैरिज एक क्लर्जीमैन से करवा दूंगा जिसका नाम है मिस्टर विलियम्स। लेकिन Pamela इन सब चीज़ों के लिए मना कर देती है। वो अपना बैग पैक करके अपने घर के लिए निकलती है, लेकिन मिस्टर बी बड़ी चालाकी के साथ उसे लिंकनशायर में भेज देता है, जहाँ पर उसका एक और घर है।
यहाँ पर मिसेस ज्यूक्स की देख रेख में pamela को रखा गया है और उसकी मर्जी के बिना pamela इस घर से बाहर नहीं निकल सकती और जो वो लेटर्स लिखती थी अपनी फैमिली को वो भी बंद करवा दिए जाते हैं। मिस्टर बी pamela के पेरेंट्स को लेटर लिखकर ये बताता है कि pamela का एक पुअर क्लर्जीमैन के साथ अफेयर था और उसके ऑनर एंड वर्च्यू को प्रिजर्व करने के लिए उसने उसे कहीं दूर भेज दिया है, लेकिन ये बात बिल्कुल झूठ थी और pamela के फादर को भी इस बात पे यकीन नहीं होता। लिंकनशायर में रहते हुए भी pamela ने अपने पेरेंट्स को लिखना नहीं छोड़ा। वो सोचती थी कि एक ना एक दिन तो ये लेटर्स उसके पेरेंट्स तक पहुंच ही जाएंगे। अब वहाँ का एक क्लर्जीमैन है मिस्टर विलियम्स, जो कि मिस्टर बी के अंडर ही काम करता है। वो pamela की हेल्प करने के लिए आता है। वो उसे मैरिज के लिए भी ऑफ़र करता है। उससे मैरिज करने के बाद शायद वो मिस्टर बी के एडवांसेस से बच जाए, लेकिन pamela इस प्रपोजल को रिजेक्ट कर देती है। तो अब मिस्टर बी लिंकनशायर में आ जाता है और वो फिर से pamela को अपनी मिस्ट्रेस बनने के लिए ऑफ़र करता है, लेकिन pamela अपने डिसीज़न पर फर्म रहती है। तो वो मिसेस ज्यूक्स के साथ मिलकर एक प्लान बनाता है pamela को सेड्यूस करने का। वो एक फीमेल सर्वेंट का डिस्गाइज लेता है और किसी बहाने से pamela के रूप में घुस जाता है। लेकिन जब pamela को रियलाइज़ होता है कि उसके साथ क्या हो रहा है तो उसे चक्कर आ जाते हैं और वो बेहोश होकर गिर जाती है। जब मिस्टर बी pamela को ऐसे देखता है तो वो उसके साथ जो करने आया था वो करने का प्लान छोड़ देता है। उसका बिहेवियर एकदम से चेंज हो जाता है। तभी उसे रियलाइज़ होता है कि मैं pamela को पाना चाहता हूँ, लेकिन फोर्स से नहीं, प्यार से। तभी वो एडमिट करता है कि हाँ, वो pamela से प्यार करता है, लेकिन उसे शादी नहीं कर सकता क्योंकि उनके सोशल स्टेटस में बहुत गैप है। pamela जब मिस्टर बी का कन्फेशन सुनती है तो वो शॉक्ड हो जाती है। तो इसके थोड़े दिन बाद pamela को एक फॉर्चून टेलर मिलता है और वो उसे बताता है कि तुम्हें कोई फेक मैरिज में फंसाना चाहता है, तो तुम्हें इससे बच के रहना होगा। और फिर pamela सोचती है कि शायद मिस्टर बी उसके साथ ऐसा करना चाहता हो। तो मिसेस ज्यूक्स मिस्टर बी को pamela के लिखे हुए कुछ लेटर्स देती है और उन्हें पढ़कर मिस्टर बी को बहुत ही गिल्टी फील होता है और वो सोचता है कि pamela बहुत ही इनोसेंट है और जो भी उसने उसके साथ किया है वो बहुत गलत है। वो रिग्रेट फील करता है एंड ये डिसाइड करता है कि pamela के साथ मैरिज करके वो सभी चीज़ें सॉर्ट आउट कर लेगा, लेकिन pamela इस प्रपोजल के लिए भी मना कर देती है और अपने घर के लिए निकल पड़ती है। तो अब रास्ते में वो भी बहुत सैड फील करती है और उससे मिस्टर बी के लेटर्स भी मिलते हैं जिसमें उसने उससे माफ़ी मांगी होती है और ये एडमिट किया होता है कि पहले वो उसे यूज़ करने के लिए उससे मैरिज करना चाहता था, लेकिन अब उसका माइंड सच में चेंज हो गया है और वो उसे सच में प्यार करता है और मैरिज करना चाहता है। तो अब फाइनली pamela उसके प्रपोजल को एक्सेप्ट कर लेती है एंड वापस उसके घर के लिए निकल पड़ती है। pamela के फादर को उसकी बहुत फ़िक्र होती है तो वो उसे मिलने के लिए आ जाते हैं, लेकिन उसे खुश देखकर वो भी खुश हो जाते हैं। तो अब चर्च में मिस्टर बी एंड pamela की मैरिज हो जाती है, लेकिन मिस्टर बी की सिस्टर लेडी डेवर्स इस शादी से खुश नहीं है। वो pamela को एक्सेप्ट नहीं करती क्योंकि pamela लोअर स्टेटस से बिलोंग करती है।
तो अब लेडी डेवर्स का मिस्टर बी के साथ एक आर्गूमेंट हो जाता है। वो उससे कहती है कि कुछ साल पहले तुम्हारा एक विमेन के साथ अफेयर था और उस विमेन ने तुम्हारे बच्चे को भी जन्म दिया है। मीन्स वो ऑलरेडी एक बच्चे का फादर है, लेकिन उसने यह बात pamela को नहीं बताई, लेकिन pamela उन दोनों की बातें सुन लेती है। तो अब मिस्टर बी pamela के सामने ये बातें कन्फेस करता है और अपनी बेटी को भी pamela से मिलाता है और उसका नाम होता है मिस गुडविन। मिस गुडविन की मदर जमैका में रहती है, उसने वहाँ पर किसी आदमी से शादी कर ली है, तो अब गुडविन अकेली रहती है। तो pamela डिसाइड करती है कि आज से गुडविन उनके साथ ही रहेगी। तो ऐसे मिस्टर बी भी pamela के पेरेंट्स को एक न्यू घर खरीद कर देता है और लेडी डेवर्स भी pamela को एक्सेप्ट कर लेती है। तो ऐसे pamela और मिस्टर बी हैप्पी लाइफ जीते हैं और बहुत सारे बच्चों के पेरेंट्स बनते हैं। तो जो सोसाइटी pamela को उसके लोअर स्टेटस के कारण एक्सेप्ट नहीं कर रही थी, आज वही सोसाइटी के लोग pamela को एडमायर करते हैं, उसकी प्रेज करते हैं, क्योंकि एंड तक भी pamela ने अपने ऑनर को बचा के रखा, उसने अपने वर्चूज़ के साथ कभी भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया। तो हमारी क्लास या कास्ट तय नहीं करती कि हम लोग क्या हैं, मतलब हमारी मेहनत और क्वालिटी से ही सोसाइटी हमें एडमायर करती है। सो गाइज़, यहीं पर हमारी नॉवल होती है ख़त्म। अगर आप लोगों को अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना।